Now students इस क्वेश्चन पे आप लोग ध्यान दीजिए, एक अच्छा क्वेश्चन है, कह रहा है कि determine the ratio in which the straight line x minus y minus two is equal to zero divides the line segment joining this and this. अब देखो ऐसे क्वेश्चन मैं आपको पहले भी करा चुका हूं, तो बहुत आसान है, करना कुछ नहीं है। देखिए जरा, line segment joining this and this, मतलब समझो, देखो एक पॉइंट ये आपका थ्री कॉमा माइनस वन और एक पॉइंट ये आपका एट कॉमा नाइन है ना। इन पॉइंट्स के कोऑर्डिनेट दिए मैं बना लीजिए, ये लीजिए पॉइंट ए और यहाँ रहा आपका पॉइंट बी, ठीक है। पॉइंट ए और बी के कोऑर्डिनेट्स दिए हुए, ए को बी से ज्वाइन करोगे, पॉइंट ए के एक्स, पॉइंट ए कोऑर्डिनेट्स कितने बताइए, three comma minus one, point B के कोऑर्डिनेट्स कितने, एट कॉमा नाइन, करेक्ट। और अब इन्होंने क्या बोला है कि determine the ratio in with the straight line. अब देखो straight line एक जा रही है, उस straight line को मैं आपको दिखा देता हूं बच्चों। ये एक straight line जा रही है इस तरीके से, ठीक, और इस लाइन की इक्वेशन देके रखा हुआ है आपको, ये एक straight line है और इस लाइन की इक्वेशन कितनी है, x minus y minus two is equal to zero, सही है, x minus y minus two is equal to zero, ये लाइन की इक्वेशन है, ये जो लाइन जा रही है येलो कलर से, ठीक है ना। अब ये जो लाइन है ये इस लाइन segment ए बी को कौन से रेशियो में डिवाइड करती है, ये क्वेश्चन है, ठीक है ना। तो सपोज जो लाइन segment ए बी है उसको ये जो येलो वाली लाइन है जिसकी इक्वेशन क्वेश्चन में देके रखी है, सपोज पॉइंट पी पे इंटरसेक्ट करती है और कितने रेशियो में करती है, सपोज के टू वन में करती है, कितने में, के टू वन के रेशियो में, ओके। सो दिखाने के लिए आप ऐसे दिखा सकते हो उसको, के इस टू वन में, ठीक है। अब पॉइंट पी के आपको कोऑर्डिनेट्स निकालने, तो ये अज्यूम कर लो कि पॉइंट पी के कोऑर्डिनेट्स हैं, let us say x comma y. अब समझो ये x comma y इस येलो वाली लाइन पे भी तो लाई कर रहे हैं, चेक करो ना भाई, ये जो पॉइंट पी है ए बी पे तो लाई कर ही रहा है और पॉइंट पी इस येलो वाली लाइन पे भी तो लाई कर रहा है। मतलब समझो इस पॉइंट पी के जो एक्स और वाई होंगे वो इस लाइन को सेटिस्फाई करेंगे, कौन सी वाली को, येलो वाली को, समझ गए। तो अब कोई दिक्कत है नहीं, ऐसे बहुत सारे क्वेश्चंस मैंने आपको कराए हैं। अब देखिए क्या करेंगे हम, ये ये हो गया एम वन इस टू और ये हो गया एम टू, सही है। यानी एम वन की जगह के और एम टू की जगह हम क्या रखेंगे, वन, करेक्ट। ये हो गया आपका एक्स वन वाई वन और ये हो गया आपका एक्स टू वाई टू। अब देखो करना कुछ नहीं है, आप खुद दिमाग लगाओ। हम पॉइंट पी का एक्स कोऑर्डिनेट निकाल लेते हैं सेक्शन फॉर्मूला से और जितना एक्स आएगा उठा के इस लाइन की इक्वेशन में रख देंगे। मैं आपको दिखाता हूं करके, देखो पॉइंट पी का जो एक्स कोऑर्डिनेट होगा वो कैसे निकलेगा, एम वन एक्स टू और plus M two x one divided by M one plus M two, correct. Now x की जगह आप एक्स ही रहने दो, is equals to M one x two, M one कितना है, एम वन की जगह के रखोगे, so k into x two, x two कितना है एट और plus M two x one, M two कितना है वन इंटू में एक्स वन, एक्स वन कितना है three, divided by M one plus M two, M one कितना है के और एम टू कितना है वन, ठीक है ना, के प्लस वन, ये लीजिए, ठीक। तो यहाँ से आ जाएगा x is equals to eight into k eight k और plus three into one three upon में के प्लस वन, ये आ गया एक्स कोऑर्डिनेट, ठीक। अब इसी तरीके से पॉइंट पी का वाई कोऑर्डिनेट निकाल लीजिए, तो वाई कोऑर्डिनेट कितना हो जाएगा एम वन वाई टू और plus M two Y one upon M one plus M two, correct, बात समझ में आई। बस अब इसमें वैल्यूज रखिए और वाई की भी वैल्यू आपकी के के टर्म्स में आ जाएगी, ठीक है ना। सो यहाँ से हो जाएगा आपके पास कितना, y is equals to M one, M one कितना है k into Y two, Y two कितना है चेक कर लो नाइन, सो के इंटू नाइन और plus M two Y one, M two कितना है वन इंटू में वाई वन, वाई वन कितना है माइनस वन, ठीक है, divided by M one plus M two, M one कितना है के और plus M two, M two कितना है वन। सो यहाँ से आ जाएगा y is equals to, अब नाइन इंटू के होता है नाइन के, ठीक है, plus minus minus one into one one upon में के प्लस वन, ये लीजिए क्या दिक्कत है, ठीक है। तो अब बहुत आसान हो गया, ये x की वैल्यू है, मतलब x coordinate है, y coordinate है किसका, पॉइंट P का, बट पॉइंट P इस लाइन पे भी लाई कर रहा है, कौन सी line, x minus y minus two is equals to zero. तो इस, अ, जो x और y की वैल्यू है, इन वैल्यूज की हेल्प से हम इस लाइन को सेटिस्फाई करा देंगे, क्योंकि जो पॉइंट किसी लाइन पे लाई करता है उस पॉइंट के कोऑर्डिनेट उस लाइन को, लाइन की इक्वेशन को सेटिस्फाई करते हैं, ठीक है ना। तो लाइन क्या आपकी x minus, लाइन की इक्वेशन क्या है, x minus y minus two is equals to zero, x की जगह कितना रखोगे आप, ये वैल्यू सही है, कितना है eight k plus three by k plus one, okay. और उसके बाद अब थोड़ा ध्यान दीजिएगा, ये वाला माइनस है, है ना, तो y का वैल्यू आपको कैसे रखना है ब्रैकेट में, ठीक है ना। तो y की जगह आप ये पूरा रखोगे ब्रैकेट में, कितना है नाइन के माइनस वन अपॉन में के प्लस वन, इसको भी आप चाहो तो ब्रैकेट में कर सकते हो, और माइनस में two is equals to zero, बस इसको सॉल्व कर लो। अब देखो इसको कैसे सॉल्व करेंगे, बहुत आसानी से, माइनस टू को उधर भेज दो, प्लस टू हो जाएगा, ठीक। यहाँ क्या हो जाएगा आपके पास एट के plus three upon k plus one minus nine k minus one upon k plus one, minus two right में जाएगा, जीरो प्लस टू टू हो जाएगा। अब ध्यान दो जरा, के प्लस वन और के प्लस वन का एलसीएम के प्लस वन, मैंने आपको कई बार बताया जब भी डिनोमिनेटर सेम होता था ऐसे ही कॉपी कर देते हैं, तो के प्लस वन को ऐसे ही कॉपी कर दोगे और ऊपर वाले जो न्यूमरेटर्स उनको ऐड या सब्ट्रैक्ट कर दो, बीच में माइनस सब्ट्रैक्ट कर देंगे, यानी क्या हो जाएगा एट के प्लस थ्री माइनस ब्रैकेट में nine k minus one is equals to two, okay. इसके बाद सॉल्व करेंगे, यहाँ से क्या हो जाएगा एट के प्लस थ्री माइनस अंदर जाएगा तो माइनस नाइन के और माइनस माइनस तो प्लस वन हो जाएगा, प्लस वन अपॉन में कितना है के प्लस वन, ठीक।
is equals to two और ये एट के था यहाँ पर, है ना? इसको एट नहीं एट के कर लीजिए। अब ध्यान दो बच्चों एट के माइनस नाइन के कितना होता है? माइनस वन के। भाई चेक करो ना, एट माइनस नाइन कितना होगा? माइनस वन, यानी माइनस वन के का मतलब माइनस के, तो माइनस के और थ्री प्लस वन कितना हो गया? फोर प्लस फोर अपॉन में क्या हो गया? K plus one is equals to two. यहाँ ब्रैकेट लगा लो, यहाँ ब्रैकेट लगा लो, के से के काट मत देना, ठीक है। तो इक्वेशन क्या बन रही है हमारे पास? Minus k plus four upon k plus one. अब इतने आप समझदार हो, ये जो के प्लस वन नीचे आ रहा है डिनोमिनेटर में, ये उधर जाके टू में मल्टीप्लाई कर देगा, तो हमारे पास क्या बचेगा लेफ्ट में? Minus k plus four is equals to two into two multiply करेगा के प्लस वन से, यानी कि two into k plus one, ठीक। अब देखो ये लेफ्ट में क्या आ जाएगा? Minus k plus four is equals to two जाएगा अंदर, तो टू इंटू के टू के और plus two into one two, correct, okay. Now अब ध्यान दो, यहाँ पर देखिए आप एक काम करो, टू के को लेफ्ट में लेके आओ, फोर को राइट में, तो माइनस के लेफ्ट में ऐसे ही था और टू के लेफ्ट में आएगा तो minus two k is equals to plus four right में जाएगा तो माइनस फोर और प्लस टू, सही है। अब माइनस के माइनस टू के कितना होता है? माइनस थ्री के, भाई माइनस माइनस प्लस साइन लगेगा माइनस का, तो minus three k is equals to minus four plus two minus two, ठीक। यहाँ minus minus cancel, three k is equals to two, तो के कितना आ जाएगा? टू बाय थ्री, ये थ्री जाके उधर डिवाइड कर देगा, ठीक है ना। तो के अगर टू बाय थ्री है तो के इज टू वन कितना आ जाएगा? के का value two by three is to one, यानी कि two by three is to one का मतलब टू बाय थ्री हो गया, यानी कि टू इज टू थ्री हो गया। तो जो लाइन है कौन सी, येलो कलर वाली, जिसकी इक्वेशन कितनी है x minus y minus two, तो ये दिए गए लाइन सेगमेंट ए बी को कौन से रेशियो में डिवाइड करती है? Two is to three, correct. K is to one माना था, के का वैल्यू आ चुका, तो रेशियो क्या आपका, अब यहाँ जगह है नहीं, समझ जाना आप, टू इज टू थ्री में, ओके करेक्ट। और कुछ पूछा था, determine the ratio with the line segment joining this and this. हाँ, अब एक काम वो आपसे और पूछ सकता था, क्या एक काम और करने के लिए आपसे पूछ सकता था कि find the coordinates of the point of intersection, तो एक्स और वाई की वैल्यू निकालनी वो आपकी जिम्मेदारी, मैं आपको बता रहा हूँ कुछ नहीं करना है। जब आपका के का वैल्यू आ जाएगा तो के का वैल्यू यहाँ पर रखोगे आप ये वाली इक्वेशन में, ठीक है, तो आपका एक्स कोऑर्डिनेट आ जाएगा और के का वैल्यू यहाँ रखोगे तो आपका वाई कोऑर्डिनेट आ जाएगा, ओके। तो इस तरीके से इसको हैंडल करेंगे, करेक्ट।